Welcome student, स्वागत है आपका एक और नए वीडियो में। उम्मीद है सभी स्टूडेंट अच्छे होंगे। तो फाइनली आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी आ चुकी है। अगस्त में सरकार की तरफ से रक्षाबंधन पर आपके एप्लीकेशन फॉर्म है वो जारी हो चुके हैं। तो बहुत ही मतलब अचानक से RUHS universities ने आपके जो एप्लीकेशन है वो फॉर्म जारी कर दिए। तो किसी को पता भी नहीं था कि आपके एग्ज़ाम इतनी जल्दी आ जाएगी, आपके फॉर्म इतने जल्दी आ जाएंगे। जैसा कि मैंने भी अपने पिछले वीडियो में बताया था कि लगभग सितंबर में आपके फॉर्म आ जाएंगे, लेकिन यूनिवर्सिटी ने यहाँ पर देखिए तुरंत एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज कर दिए। अब देखिए एप्लीकेशन फॉर्म तो रिलीज कर दिए, लेकिन सबसे बड़ा डाउट है स्टूडेंट्स के मन में ये आ रहा है कि अब परीक्षा है वो बिल्कुल तय हो चुकी है स्टूडेंट, लेकिन परीक्षा बहुत ही नज़दीक हो चुकी है, नज़दीक आ चुकी है, डेट भी एक या दो दिन में आ जाएगी। लेकिन मैक्सिमम आपको कितना दिन मिल पाएगा? केवल मैक्सिमम आपको एक महीना यानी तीस दिन ही आपको मिल पाएंगे। अगर पूरा जोड़ा जाए तो ए, केवल एक महीना ही आपके पास यहाँ पर शेष बचा हुआ है पढ़ने के लिए। तो अब विद्यार्थियों के मन में दो तीन प्रश्न आ रहे होंगे कि परीक्षा नज़दीक है, अब क्या करें, अब अंतिम एक महीने में कैसे पढ़ाई करें। देखिए सबसे पहले दो, दो, दो इसमें दो लेवल के स्टूडेंट हैं। एक वो स्टूडेंट जिन्होंने बिल्कुल भी पढ़ाई नहीं की है, बिल्कुल भी शुरुआत नहीं की है, उन्हें अब एक महीने में क्या करना चाहिए ताकि उन्हें गवर्नमेंट कॉलेज मिल जाए। दूसरी बात, ऐसे विद्यार्थी भी है जिन्होंने बहुत ही अच्छी प्रिपरेशन कर रखी है और बहुत ही मतलब अच्छे से प्रिपरेशन कर रखी है और अच्छे से उन्होंने जो है एग्ज़ाम फॉर्म की जो है आप जो है वेट कर रहे थे, फाइनली एग्ज़ाम फॉर्म आ चुके हैं। तो मैं दोनों स्टूडेंट्स की बात करूंगा कि सभी स्टूडेंट्स को कैसे एक महीने में किस प्रकार से तैयारी करें कि मतलब जिसका बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ है उनका भी नंबर आ जाए। अब काफ़ी सारे के मन में ये डाउट आ रहा होगा कि सर मार्केट में कोई गाइड है क्या, क्या वो पढ़कर हमें नंबर ला सकते हैं क्या। इन तमाम प्रकार के सवालों का जवाब इस वीडियो में मैं देने वाला हूं, तो वीडियो कंप्लीट देखिए। ऐसे अच्छे वीडियो केवल हमारे चैनल पर मिलते हैं, तो जो स्टूडेंट नए अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस रखें। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं बिना किसी देरी के। तो सभी स्टूडेंट्स के लिए यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। प्लीज़ आपको यदि आपको अच्छे से गवर्नमेंट कॉलेज में नंबर लाना है, इस वीडियो को ज़रूर देखिए। और देखना ही नहीं, आपको इस वीडियो में जो भी मैं टिप्स एंड ट्रिक्स बताता हूँ उनका इस्तेमाल करना है ताकि आपको अच्छे से जो है गवर्नमेंट कॉलेज मिल पाए। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले उन विद्यार्थियों की बात करेंगे जिनका बिल्कुल भी नहीं पढ़ा हुआ है, यानी कि जिन्होंने स्टडी की नहीं, वेट करे थे, अभी काफ़ी समय बचा हुआ है एप्लीकेशन फॉर्म में, फॉर्म आने में आराम से पढ़ लेंगे। एक वो विद्यार्थी है और दूसरे वो विद्यार्थी है जिन्होंने अच्छी तरह से प्रिपरेशन कर रखी है मेरे बताए अनुसार। तो दोनों विद्यार्थी की हम बात करेंगे। सबसे पहले उन विद्यार्थियों की बात करेंगे जिन्होंने यहाँ पर देखिए, सबसे पहले जिन्होंने बिल्कुल भी नहीं पढ़ा है उनकी। तो सर अब क्या मतलब ऐसा है आपके पास कि हमारा नंबर आ जाए केवल एक महीने में, क्योंकि एक महीना ही बचा हुआ है आपके पास।
तो आपके एग्ज़ाम की बात करें तो लगभग आपके एग्ज़ाम है वो सितंबर के या तो सेकंड वीक में आपके एग्ज़ाम का आयोजन होना है, या फिर सितंबर के आपके एग्ज़ाम है जो थर्ड या फिर फोर्थ वीक में, यानी कि ज़्यादा चांस थर्ड या फोर्थ वीक में होने के पूरे पूरे चांस है आपके। तो आपके पास कुल मिलाकर एक महीना बचा हुआ है स्टूडेंट। तो इस एक महीने में कैसे क्या करना आपको सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं। देखिए फर्स्ट बात है आपका बिल्कुल भी यदि आपका स्टडी नहीं किया है तो सबसे पहले स्टूडेंट्स का मन ऐसा जाएगा कि मार्केट में कोई अच्छी सी बुक परचेज कर लेते हैं, कोई अच्छी सी गाइड कर, परचेज कर लेते हैं और उससे पढ़कर हमारा सिलेक्शन हो जाएगा। तो ये सोचना आपका बिल्कुल भी गलत है, क्योंकि सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ, ये कोई वो कॉलेज वाले एग्ज़ाम नहीं है, कोई यूनिवर्सिटी की एग्ज़ाम नहीं है कि मार्केट से गाइड पढ़कर उसे पास कर ली, ये वो एग्ज़ाम नहीं है स्टूडेंट। कोई कंपटीशन की एग्ज़ाम नहीं है कि मार्केट से कोई भी गाइड उठा ले और वो एग्ज़ाम है वो पास कर दी। ये एग्ज़ाम एंट्रेंस एग्ज़ाम है, कोई भी गाइड से यह पास होने वाली नहीं है। तो सबसे पहले आपको एक पर इस पर ध्यान नहीं देना है कि कोई भी मार्केट से कोई गाइड लेकर आ जाएंगे और उसे पढ़कर यहाँ पर पास हो जाएंगे। मैंने पहले ही पढ़ा है, पकाया कि गाइड में से क्वेश्चन बहुत ही कम आते हैं। आप गाइड को पूरी भी पढ़ लोगे ना तो भी क्वेश्चन मैच नहीं होंगे। तो ये दिमाग अपने ख्याल से, ये सवाल है वो अपने दिमाग से निकाल देना कि कोई गाइड ले आएंगे और मार्केट और पढ़ लेंगे। तो ये बुक, ये गाइड वाला भी कैंसिल हो गया। तो सर अब क्या करें? तो सबसे पहले एक ही आपके पास इलाज है। तो सबसे पहले यहाँ पर बात करते हैं, सबसे पहले आपके पास क्या होना चाहिए। देखिए मैं आपको अभी भी बोल रहा हूँ, पहले ही बोल रहा था, यदि आपके पास N C E R T बारहवीं की बुक है, N C E R T बारहवीं की बुक है तो आपके पास बहुत अच्छा है। यदि आपके पास नहीं है, जिन्होंने मेरे कहने के बावजूद भी यह बुक परचेज नहीं की थी, तो प्लीज़ अभी एक महीने के लिए भी इन्हें परचेज कर लीजिए, क्योंकि काफ़ी सारे स्टूडेंट बोलेंगे सर एक महीने में क्या होगा, हमारे पैसे वेस्ट हो जाएंगे। पैसे वेस्ट नहीं होंगे यदि आपका गवर्नमेंट कॉलेज में नंबर आ गया तो कितनी अच्छी बात होगी। तो सबसे पहले आपको यदि आपके पास एक महीना भी है तो भी इन बुक्स को जल्द से जल्द है आप परचेज करने की कोशिश करें, क्योंकि आपके पास ज़्यादा समय बचा हुआ नहीं है। और जिनके पास है वो तो बहुत ही अच्छी बात है। अब सबसे पहले फर्स्ट प्रायोरिटी होनी चाहिए आपके पास बायो की बुक होनी चाहिए, फिजिक्स की और chemistry, N C R T twelfth, ये बुक आपके पास होनी चाहिए। केवल इन्हीं बुक्स, तीनों बुक्स में से प्रश्न आएंगे, इसके अलावा बाहर क्वेश्चन नहीं जाएंगे। हालांकि आपको पता है 85% बारहवीं में आता है और लगभग 15% इलेवेंथ में पूछा जाता है, लेकिन आपको 85% पर ध्यान देना है। ऐसा नहीं है कि दोनों के चक्कर में आप 85% पर भी ध्यान नहीं दे पाओ, 15% पर। तो इसलिए मैं बारहवीं पर ज़्यादा फोकस करता हूँ कि जिन स्टूडेंट ने केवल बारहवीं पढ़ ली उसका सिलेक्शन पक्का है स्टूडेंट्स, तो आपके पास होनी चाहिए। अब सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि बायो को कैसे पढ़नी है। जी हाँ बिल्कुल स्टूडेंट, सबसे पहले आते हैं हम बायो पर, क्योंकि सबसे ज़्यादा क्वेश्चन सही होने के चांस बायो में होते हैं। अब बायो में सबसे पहले आपको पता है, यानी कि पूरी बुक तो आपको पढ़ी नहीं जाएगी। सबसे पहले बायो में हम बात करते हैं यहाँ पर, देखिए सबसे पहले बात करते हैं जो हमारे जो भी शरीर के ऑर्गन है, जैसे जितने भी यहाँ पर सिस्टम दे रखे हैं अपनी जो बुक में, जैसे यहाँ पर हो गया, जैसे डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया आपका, जैसे स्केलेटल सिस्टम हो गया आपका, और कोई भी मतलब जैसे आपकी स्किन के बारे में हो गया, आपके विटामिन के बारे में हो गया, विटामिन के बारे में दे नहीं रखा, लेकिन प्रत्येक एक या दो क्वेश्चन हर बार एग्जाम में आते हैं, विटामिन के बारे में हो गया। और जितने भी आपके जो सिस्टम दे रखे हैं यहाँ पर ह्यूमन बॉडी में, वो जैसे आपके यूरिनरी सिस्टम हो गया आपका, जितने भी सिस्टम दे रखे हैं वो आपको याद करने हैं, जितने भी उनकी कार्यविधि पूरी याद करनी है। उनमें से लगभग आपको पता है कि आपके लगभग कितने क्वेश्चन यहाँ पर पूछे जाते हैं, थर्टी फोर क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उनमें से लगभग ट्वेंटी क्वेश्चन यहाँ से बायो में से यहाँ पर जूलॉजी में पूछे जाएंगे, जो आपके सिस्टम दे रखे हैं उनमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो उनकी एक बार सुपरफिशियली रीडिंग कर लेना, आपके बुक में दे रखा है, क्योंकि उनमें से क्या है कि कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो ऐसे ही लाइन में से पूछ लिए जाते हैं, उनमें कुछ भी घुमाया नहीं जाता, केवल एन सी ई आर टी के लाइन से उठा लिए जाते हैं। तो वो आपको याद करने, सबसे पहले उन पर यहाँ पर ध्यान देना है। दूसरी बात, यहाँ पर सिस्टम याद करना आपको। दूसरी बात, जो भी आपका जेनेटिक्स वाला है उसमें से क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और दूसरी बात, आपके जो यानी कि बॉटनी में से भी कुछ ज़्यादा क्वेश्चन यहाँ पर बॉटनी में से पुटअप नहीं होंगे, लेकिन आपको यदि पास करना है तो सबसे पहले आप जूलॉजी पढ़ लेना, आपके लिए जूलॉजी ही बेस्ट है स्टूडेंट, क्योंकि जूलॉजी यदि आप पढ़ लेते हो तो लगभग चौंतीस में से आप ट्वेंटी फाइव प्लस स्कोर कर दोगे, जिसमें आप पास माने जाओगे। तो जूलॉजी, और जिन स्टूडेंट्स के अच्छे से जिन्होंने प्रिपरेशन कर रखी है उनको दोनों को, यानी कि अच्छे से जिन्होंने पूरी N C E R T read कर ली है पहले, उनको तो यहाँ पर दोनों रीड आउट करना है। एक बार सुपरफिशियली तरीके से पूरी बायोलॉजी आपको N C E R T revise करनी है और कुछ भी पढ़ने की यहाँ पर ज़रूरत नहीं है। तो आपको जूलॉजी पर ध्यान देना है, मैंने ट्रिक बता दी है आपका समय बचाने के लिए। अब बात करते हैं यहाँ पर फिजिक्स की, कि बायोलॉजी में तो कर लेंगे सर, फिजिक्स में किस प्रकार से करेंगे। फिजिक्स में सबसे पहले दोनों के लिए, जिन्होंने अच्छी तरह से पढ़ भी रखी है उनके लिए, नहीं पढ़ रखी उनके लिए भी आपको क्या करना है, सबसे पहले जितने भी आपके जो भी फॉर्मूले हैं उनको यहाँ पर, जैसा कि मैंने बताया कि एक कॉपी में पूरे के जितने भी फिजिक्स में आपके फॉर्मूले दिए हैं उनको पूरों को एक कॉपी में लिखना है और उनको याद करना है, क्योंकि बहुत सारे जो है फॉर्मूले आ जाते हैं। फॉर्मूले से आपको विमा बनानी भी आनी चाहिए, क्योंकि विमा में से क्वेश्चन आ जाते हैं, कई बार फॉर्मूला दे देता है और विमाएँ नीचे दे रखी है और ऑप्शन मैच करने के लिए बोल देता है। तो विमा आपको निकालनी है नीचे, फॉर्मूले आपको याद होने चाहिए। जब फॉर्मूले आपको पूरे याद हो जाएंगे तो न्यूमेरिकल भी आप आसानी से याद कर सकते हो। और ऐसी बात नहीं है फिजिक्स में केवल फॉर्मूले आएंगे, थ्योरी का पोर्शन भी आता है। तो जो थ्योरी वाले चैप्टर है वो आप एक बार रीडिंग कर लेना सभी स्टूडेंट, और फॉर्मूले अपने एक नोटबुक में लिखकर उनको याद कर लेना, और जो भी मात्रक और विमाएँ है उनको याद कर लेना, आपका काम बन जाएगा। और न्यूमेरिकल थोड़ा मेन चीज जो मेन मेन जैसे कुलाम का नियम हो गया, जो बेसिक मेन मेन रूल जो आपके न्यूमेरिकल है वो थोड़ा बहुत निकाल लेना और आपका काम बन जाएगा। लगभग थर्टी थ्री में से आपके क्वेश्चन सही हो जाएंगे, ट्वेंटी टू प्लस क्वेश्चन इसमें से सही हो जाएंगे, क्योंकि आपको सिलेक्शन पाने के लिए गवर्नमेंट में सेवेंटी फाइव प्लस अंक ही काफ़ी है स्टूडेंट, सेवेंटी फाइव अंक। और किसी को यदि आप एस सी एस टी तो सेवेंटी प्लस ही अंक आपके लिए काफ़ी है। तो बहुत मतलब आपको हार्ड वर्क करना होगा, इतने ज़्यादा अंक भी ये नहीं है। अब बात करते हैं केमिस्ट्री में। केमिस्ट्री में मैं सबसे पहले आपको बता देता हूँ, केमिस्ट्री में सबसे पहले आपका थ्योरी पोर्शन है वो ज़्यादा पूछा जाता है। जितने भी थ्योरी के चैप्टर है वो आपको याद कर लेने हैं, और आपका जितने भी मैंने बताया वही काम इसमें करना है। सूत्र पूरे एक कॉपी में लिखना है, और जो मेन मेन न्यूमेरिकल है वो इसमें इतने न्यूमेरिकल नहीं पूछे जाते हैं, लेकिन आपको सूत्र जितने भी एक कॉपी में लिखना है उनको याद करना है, और ज़्यादातर थ्योरी वाले पोर्शन में आपको ध्यान देना है। कुछ चैप्टर ऐसे हैं जो बायोलॉजी के इसमें पूछ लिए जाते हैं। तो इस प्रकार से आपको जो है मैनेज करना है, आपको कोई भी गाइड नहीं खरीदनी है, और मैं वीडियो बनाता रहूँगा। अब अगला वीडियो आपका आने वाला है पेपर पैटर्न पर, ताकि आपको पता चल सके कि किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, किस प्रकार से आपके एग्जाम होती है, क्या वहाँ पर माहौल रहता है, पूरा आपको अगले वीडियो में अपडेट मिलता रहेगा। फिलहाल जो है मैंने बताया वो काम करते रहिए, N C R T bio जो है आप पढ़ते रहिए, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट श्योर होगा। सो स्टूडेंट फिलहाल तो इस वीडियो में इतने ही। कोई भी डाउट है नीचे कमेंट कीजिए, आपको तुरंत वीडियो मिलेगा। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।